हे एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से बिहार बोर्ड के number one channel Bihar board study पे। जी हाँ दोस्तों, यानी आज के क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं Political Science के ऑफिशियल मॉडल पेपर जो बिहार बोर्ड द्वारा जारी किया गया है। जैसे कि आपको पता होगा कि बिहार बोर्ड के ऑफिशियल मॉडल पेपर से आपको 60% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है आपके फाइनल एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए आज इस वीडियो को आपको पूरी तरह से लास्ट तक देखना है, क्योंकि आज हम लोग जो कवर करेंगे वो पार्ट टू कवर करने वाले हैं, यानी मॉडल सेट यानी कितना, यानी सेट टू को आज हम लोग यानी कवर करने वाले हैं। इससे पहले हम लोग सेट वन कवर कर लिए हैं। आप अगर नहीं देखें चैनल विजिट करके आप देख लीजिएगा। आपके टीचर्स, आपके बड़े बड़े अनुभवी शिक्षक भी आपको यही रिकमेंड करेंगे कि जो बिहार बोर्ड द्वारा जो ऑफिशियल मॉडल पेपर जारी किया जाता है उसको आपको देखना चाहिए, क्योंकि उससे आपको लगभग सभी क्वेश्चन जो है आपके फाइनल एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को पूरी तरह से लास्ट तक जरूर देखिए। आप लोगों से मेरा छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगा कि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ में अपने दोस्तों में शेयर कर देंगे। तो चलिए गाइस, तो हम लोग शुरू करते हैं और साथ में आपको ये भी बताना है कितने सारे क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से मालूम था, कमेंट सेक्शन में आप हमें जरूर
कह रहा है कि एक से सौ तक यानी आपका प्रत्येक प्रश्न के लिए चार विकल्प दिए गए होंगे, जिनमें से आपको यानी एक ही सही करना द्वारा चुने गए विकल्प यानी ओएमआर सीट पर चिन्हित करना। आपको हंड्रेड यानी ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, जिसमें से आप यानी पचास को ही जवाब यानी ओएमआर सीट पर आपको चिन्हित करना है, ठीक है। चलिएगा इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए आपके स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन आ गया है, ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है। भारत में निर्वाचन आयोग का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी 1950 में यानी भारत में निर्वाचन आयोग का गठन किया गया था। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे, हम लोग स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? क्या मुंशी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, अबुल कलाम आजाद, सुचेता कृपलानी। तो इसका right answer option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी अबुल कलाम आजाद भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री थे। चलिए क्वेश्चन आगे फिर हम लोग देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा, भारत में तृतीय आम चुनाव कब हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ चौंसठ। काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप लोगों को बताना है। Very good, option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी उन्नीस सौ बासठ में। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। भारत का उनतीसवां राज्य कौन सा है? झारखंड है, और उत्तरांचल है, या छत्तीसगढ़ या तेलंगाना? तो चार नंबर का राइट आंसर आपको बताना है। वेरी गुड, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? D will be the right answer हो जाएगा, यानी तेलंगाना। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है। किसने द्विराष्ट्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? महात्मा गांधी ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, या मोहम्मद अली जिन्ना, या सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पांच नंबर सवाल का right answer option number C will be the right answer हो जाएंगे, यानी मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं हम लोग, जैसे आपके स्क्रीन पे आ चुका है छठा नंबर क्वेश्चन, आप ध्यान से देख रहे हैं, किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का कार्यक्रम को विशेष स्थान दिया गया है? प्रथम योजना, तीसरा योजना, या पांचवी योजना, या छठी योजना। तो राइट आंसर छह नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर आपका D will be the right answer हो जाएगा, यानी छठी योजना, ठीक है, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पचासी। तो चलिए क्वेश्चन आगे फिर हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या कहलाता है कि भारतीय जनता पार्टी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ बिरासी या उन्नीस सौ चौरासी। तो आपसे अगर पूछा जाए कि जनता पार्टी की स्थापना सिर्फ पूछा जाए तो उन्नीस सौ सतहत्तर होगा, बट यहाँ जो आपको पूछा गया है कि भारतीय जनता पार्टी, तो आपको बीजेपी मालूम होना कि भारतीय जनता पार्टी है, तो इसीलिए इसका स्थापना जो हुआ था उन्नीस सौ अस्सी में हुआ था। Option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पर आ चुका है, ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है। भारत में शाकाहारी दूध उत्पादक का आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? गुजरात से, महाराष्ट्र से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से।
आठ नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना है। Very good, option number A will be the right answer हो जाएंगे। यानी गुजरात से भारत में जो शाकाहारी दूध का उत्पादन का जो आंदोलन जो शुरू हुआ था वो गुजरात से शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं जो आपके स्क्रीन पे, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कहलाता है कि मतलब क्या कहलाता है कि किस भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था, यानी किस भाषा के आधार पर उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन हुआ था, तमिल, मलयालम, कन्नड़ा या तेलुगु। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, यानी तेलुगु भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश का उन्नीस सौ तिरपन में यानी गठन हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं हम लोग क्या कहलाता है, पूर्वोत्तर भारत के सात बहनों में कौन सा राज्य शामिल नहीं है, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, पंजाब। तो सात बहनों जो एक राज्य जो है, इस सात बहनों में से इनमें से यानी कौन सा राज्य जो शामिल नहीं है सात बहनों के राज्य में। तो दस का राइट आंसर आ जाएगा क्या, option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी पंजाब शामिल नहीं है, मिजोरम है सात बहनों के राज्य में, मणिपुर है, नागालैंड है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग स्क्रीन पे है। प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने किस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, सिंधु नदी समझौता पर, शिमला समझौता पर, ताशकंद समझौता या भारत पाक समझौता। तो आपको मालूम ही होगा ग्यारह नंबर का option number C will be the right answer हो जाएगा, यानी ताशकंद समझौता पर हस्ताक्षर किए थे लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे स्क्रीन पे। भारत की विदेशी नीति का निर्माता किन्हें माना जाता है, पंडित नेहरू को, सरदार वल्लभ भाई पटेल को, राजेंद्र प्रसाद या महात्मा गांधी। तो सभी को जानता है कि भारत की विदेशी नीति का जो निर्माता जिसे कहा जाता है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू को कहा जाता था। Option number A will be the right answer हो जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पे ध्यान से देखिएगा, भारत में दूसरा सफल परमाणु परीक्षण कब किया गया था, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अंठानवे। तो जैसे कि आप लोग पता होगा कि भारत में जो पहला जो परमाणु परीक्षण जो किया गया था पोखरण में उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था, बट अब जो दूसरा जो किया गया है उन्नीस सौ अंठानवे में वही पोखरण में ही किया गया है। तो जिससे इसके बारे में आप लोगों को डीप नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिए क्या कहता है, बांग्लादेश का उदय कब हुआ था, सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर, तीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकहत्तर, दस अगस्त उन्नीस सौ बासठ या पाँच मार्च उन्नीस सौ बहत्तर। चौदह नंबर सवाल का राइट आंसर आपको बताना है, चौदह का option number A will be the right answer हो जाएगा। सभी को पता है कि सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को यानी बांग्लादेश का यानी स्थापना हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है। किस देश ने उन्नीस सौ बासठ में भारत पर आक्रमण कर पंचशील समझौता का उल्लंघन किया था, पाकिस्तान, चीन या सोवियत संघ या अमेरिका। तो जैसे कि आप लोग पता होगा कि भारत और चीन के बीच ही यानी क्या हुआ था, यानी पंचशील समझौता हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखना है। और ये जो चीन जो है यानी उल्लंघन किया था, option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, पोखरण परमाणु परीक्षण भारत के किस राज्य में हुआ था, गुजरात में, उड़ीसा में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में। तो सीधी सीधी कहने का मतलब यह है कि पोखरण जो है वो किस राज्य में स्थित है, तो सभी को पता है पोखरण यानी राजस्थान में स्थित है। Option number C will be the right answer हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, सेवेंटी नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ चुका है, उन्नीस सौ बहत्तर में यानी भारत और पाकिस्तान के बीच इनमें से कौन सा समझौता हुआ था, शिमला समझौता, लाहौर समझौता, दिल्ली समझौता या फरक्का समझौता। सत्रह नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना, जल्दी बताइएगा। वेरी गुड, सत्रह नंबर सवाल का राइट आंसर उन्नीस सौ बहत्तर में जो हुआ था वो शिमला समझौता हुआ था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखिए आगे हम लोग स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। उन्नीस सौ उनसाठ में स्वतंत्र पार्टी किसने बनाई थी, सी राजगोपालाचारी, चौधरी चरण सिंह ने, कामराज या जयप्रकाश नारायण ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अठारह नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना है। Very good, option number A will be the right answer हो जाएगा, जिसका भी सी राजगोपालाचारी है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पर ध्यान से देखिएगा, उन्नीस सौ सतहत्तर के आम चुनाव में विजय पार्टी का नाम लिखिए, कांग्रेस, जनता पार्टी, सीपीआई या स्वतंत्र पार्टी।
तो मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि 1977 में है जो है वो जनता पार्टी की स्थापना होता और ये इसी से ही यानी इसका विजय यानी मिला था। Option number B will be the right answer हो जाएँगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पे आ रहा है, ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है कि तारी विरोधी आंदोलन यानी किस राज्य से संबंधित है, महाराष्ट्र से, गुजरात से, झारखंड से या आंध्र प्रदेश से। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तारी विरोधी जो आंदोलन है वो आंध्र प्रदेश से स्थित है। यहाँ के जो महिलाएँ जो है ये तारी और दारू के यानी विरोध में यह आंदोलन किया गया था। महिला सशक्तिकरण आंदोलन के रूप में इसे जाना जाता है, क्योंकि इसमें महिला काफ़ी यानी आक्रोश से इस आंदोलन को यानी अंजाम दिया था, ठीक है। तो चलिए फिर आगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, जैसे आपके स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिएगा। मेधा पाटकर का नाम किस आंदोलन से जुड़ा हुआ है? नर्मदा बचाओ, चिपका आंदोलन, तारी विरोधी आंदोलन, टेहरी बाँध आंदोलन। तो मेघा मेधा पाटकर जो नाम जुड़ा हुआ है, तो इक्कीस नंबर सवाल का right answer option number A होना चाहिए, क्योंकि वो नर्मदा बचाओ आंदोलन से यानी संबंधित था। जब सुंदरलाल बहुगुणा बोला जाए तब चिपको आंदोलन से बोलना था, ठीक है आपको। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, फरक्का समझौता संबंध यानी किनमें से किसके बीच के बीच है। तो सही यानी जाहिर सी बात है कि भारत का समझौता जो है भारत और बांग्लादेश के बीच है, क्योंकि इधर तो ये सारे तो आएगा ही, भारत और पाकिस्तान के बीच तो होगा नहीं, ठीक है, भारत और भूटान के पास भी ना, भारत और नेपाल के नहीं, इसलिए option number C will be the right answer हो जाएँगे। चलिए क्वेश्चन देख रहे हैं आगे स्क्रीन पे, ध्यान से देखिए, भाखड़ा नंगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? गंगा, कावेरी, कोदिवारी, सतलज। तो सभी को पता है कि यह जो है भाखड़ा नंगल जो परियोजना है जो है कहाँ पर नहीं, सतलज नदी पर स्थित है। Option number D will be the right answer हो जाएँगे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है। नेहरू के निधन के बाद उनका राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन बना था? नेहरू के निधन के बाद उनका राजनीतिक उत्तराधिकार कौन बना था? इंदिरा गांधी बना था, लाल बहादुर शास्त्री, गुलजारी लाल नंदा या मोरारजी देसाई। तो यानी उन्नीस सौ छियासठ में उसका देहांत हो गया था, उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ छियासठ या उन्नीस सौ चौंसठ में। तो लाल बहादुर शास्त्री यानी बना था उसके बाद, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। चौबीस नंबर सवाल का option number B will be the right answer हो जाएँगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर आगे हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। सीटो और सेंटो जैसे संगठन संस्था पर कौन सा देश आता है? अमेरिका है, सोवियत संघ है, चीन या इनमें से कोई नहीं। तो सीटो और सेंटो जो बनाया गया है तो अमेरिका के द्वारा बनाया गया है, तो option number A will be the right answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, इनमें से कौन एक गुटनिरपेक्ष आंदोलन के जनक नहीं थे? सुकरानू या अराफात या मार्शल टीटो या पंडित नेहरू। तो इनमें से यानी गुटनिरपेक्ष जो आंदोलन का जो जनक जो नहीं है, ट्वेंटी सिक्स नंबर सवाल का right answer option number B will be the right answer हो जाएगा, यानी अराफात, ठीक है, option number B will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, दो ध्रुवीय विश्व पूर्व गठबंधन को नेतृत्व यानी किसने किया था, ठीक है, दो ध्रुवीय विश्व में पूर्व गठबंधन का नेतृत्व जो किया गया था वह किसके द्वारा किया गया था? वेरी गुड, सभी बच्चों को बताना है इसका सोवियत संघ या अमेरिका या फ्रांस या ग्रेट ब्रिटेन। तो 27 नंबर सवाल का right answer option number A will be the right answer हो जाएंगे, यानी सोवियत संघ हो जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, शीत युद्ध प्रारंभ यानी कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवालीस, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। जो ये शीत युद्ध जो आरंभ हुआ था यानी आपको मालूम ही होगा उन्नीस सौ पैंतालीस से हुआ था। Option number B will be the right answer हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे आपके स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। How many there are state in USA ठीक है, यानी संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य है? सत्रह, अड़तालीस, उनचास, पचास। तो राइट आंसर बताना, उनतीस नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना। जैसे कि आपको मालूम होगा कि संयुक्त राज्य अमेरिका में यानी पचास यानी राज्य है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं हम लोग। ब्रेजनेव किस देश के राष्ट्रपति थे? सोवियत संघ थे, अमेरिका के थे, इंग्लैंड के या चीन के? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीस नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना है। तीस नंबर सवाल का right answer option number A will be the right answer हो जाएगा, यानी सोवियत संघ हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, देखते हैं ध्यान से। अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अट्ठावन, उन्नीस सौ साठ। तो अंतर्राष्ट्रीय अणु ऊर्जा अभिकरण की जो स्थापना किया गया था, इकतीस नंबर सवाल का आपको राइट आंसर देना है। Option number A will be the right answer हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन। चलिए क्वेश्चन देखते हैं ध्यान से आगे हम लोग, फिर आपके स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा क्या कहलाता है इसमें। कि इनमें से कौन सा सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? इटली नहीं है, फ्रांस, ब्रिटेन या चीन। तो सभी को पता होगा कि इनमें से सुरक्षा परिषद का जो सदस्य जो नहीं है तो कौन सा यानी ब्रिटेन नहीं है, सॉरी इटली नहीं है। Option number A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, ध्यान से देखिएगा। सार्क के सबसे बड़ा देश का नाम बताना है। सार्क में आठ देश आपको बता दिया था, भारत यानी है, पाकिस्तान है, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, ये सारी चीज़ें यानी जो नेपाल वगैरह ये सारी चीज़ें यानी किसमें आता है, यानी सार्क के सबसे बड़ा जो इनमें से यानी कौन सा देश है, तो आपको पता ही होगा यानी भारत सबसे बड़ा देश है सार्क में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, स्क्रीन पे आ चुका है, ध्यान से देखिएगा। संयुक्त राज्य अमेरिका पर आतंकवादी द्वारा आक्रमण कब किया गया था? यानी 2003 में किया गया, 2014 चार में, 2001 में, 2005 में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौंतीस नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना है। चौंतीस नंबर सवाल का right answer option number C will be the right answer हो जाएगा यानी 2001 में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखिए आगे स्क्रीन पे आ चुका है। पहला खाड़ी युद्ध किस वर्ष से लड़ा गया था? उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ अठासी, उन्नीस सौ नवासी या उन्नीस सौ नब्बे। तो पैंतीस नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना। पैंतीस नंबर का सवाल आंसर आपका क्या हो जाएगा? Option number D will be the right answer हो जाएगा यानी उन्नीस सौ नब्बे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं आगे हम लोग, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या करता है। भारत ने श्रीलंका में अपनी शांति सेना कब भेजी थी? यानी when did Indian send its keeping force to Sri Lanka. Right answer क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्टी सिक्स का right answer option number C will be the right answer हो जाएंगे यानी उन्नीस सौ सतासी। चलिए क्वेश्चन आगे देखते हैं हम लोग, जो आपके स्क्रीन पे आ चुके हैं, ध्यान से देखिएगा। सुरक्षा परिषद में कुल कितने सदस्य होते हैं? पाँच या आठ या बारह या पंद्रह। तो सुरक्षा परिषद में जो कुल जो सदस्य की संख्या होता है, तो देखिए आपको बता रहे हैं कि यानी अस्थायी जो होता है तो वो पाँच होता है, और अस्थायी सॉरी अस्थायी का होता है यानी पाँच, और अस्थायी का जो होता है तो वो दस होता है, और पाँच और दस मिला करके यानी आपका टोटल मतलब सुरक्षा परिषद में जो कुल कितना सदस्य होता है यानी पंद्रह होता है, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा यानी option number D will be the right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आगे फिर हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। निम्नलिखित में से कौन एक संधि संधि अस्त्र यानी नियंत्रण संधि थी? अस्त्र परिसीमन संधि टू, सामरिक अस्त्र न्यूनीकरण संधि या परमाणु अपसारण संधि या सभी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी एट नंबर सवाल का राइट आंसर आपको बताना है। वेरी गुड, थर्टी एट का option number D will be the right answer हो जाएगा, यानी सभी हो जाएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आगे फिर हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कहलाता है।
हाँ, कितने देशों द्वारा जैविक हथियार समझौता बी यानी बी डब्ल्यू सी पर हस्ताक्षर किए गए थे? डेढ़ सौ, एक सौ बावन, एक सौ चौवन, एक सौ पचपन। राइट आंसर बताना। थर्टी नाइन नंबर सवाल का राइट आंसर आप लोगों को बताना है। वेरी गुड, थर्टी नाइन का option number D will be the right answer हो जाएगा, जिसका भी डी है उसका राइट आंसर हो जाएगा यानी एक सौ पचपन, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आगे फिर हम लोग देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। वैश्वीकरण का सामान्य अर्थ क्या है? राष्ट्रीयकरण है, अंतर्राष्ट्रीयकरण है या ध्रुवीकरण या एकीकरण? राइट आंसर बताइए। फोर्टी नंबर सवाल का आप लोगों को राइट आंसर बताना। वैश्वीकरण का जो सामान्य जो अर्थ होता है तो चालीस का ऑप्शन नंबर यानी आपका डी होना चाहिए, क्योंकि एकीकरण होता है, ठीक है। तो चलिए गाइस, ये वीडियो लॉन्ग हो रहा है इसलिए मैं आपको शॉर्ट क्वेश्चन तक ही करा रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी लेके आएंगे और आप लोगों को मैं बता रहा हूँ कि अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों में एक बार जम करके शेयर कर देंगे, ताकि आपका दोस्त भी इस वीडियो का लाभ ले सकेगा। चलिए आज की वीडियो को यहीं तक मैं एंड करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।